हेलो मेरे ड्रैगन्स, सभी ड्रैगन्स का स्वागत है। एंड ये आपके लिए स्पेशली बैच बनाई गई है ताकि आपका जो प्रिपरेशन है क्लास टेंथ का वो एक बहुत ही अच्छी तरीके से अच्छे लेवल पे हो सके। तो हमारे फैसिलिटीज़ Dragon Batch के बता देता हूँ और आपको मैक्सिमम एडवांटेज कैसे उठाना है इस Dragon Batch का मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, जो फीचर्स हैं, सबसे पहला जो फीचर है हमारे पास वो है कि लेसन के वीडियोस आपको डेली बेसिस पे तीनों सब्जेक्ट के मिलते रहेंगे। आपको साइंस का मिलेगा, आपको एसएसटी का मिलेगा, आपको मैथ्स का मिलेगा। तीनों सपोज जो सब्जेक्ट्स हैं रोज़ हमारे इसके वीडियोस आते रहेंगे, ठीक है, प्रिपरेशन के, मतलब like you know lesson wise, ऐसे वन शॉट रिवीजन वगैरह टाइप्स नहीं होंगे। एक्चुअली मैं पढ़ाऊंगा like you know topic wise, सब टॉपिक वाइज हम लोग पढ़ाएंगे, ऐसे वन शॉट रिवीजन वगैरह नहीं होंगे। तो आपको टॉपिक पढ़ाया जाएगा पूरा डिटेल में। सेकंड चीज़, आपकी एमसीक्यू टेस्ट भी होगी। एमसीक्यू टेस्ट होगी मतलब टॉपिक सब टॉपिक वाइज, मतलब पूरा लेसन पे नहीं, टॉपिक वाइज, मतलब उसमें का कोई छोटा टॉपिक भी वीडियो हो गया उसके ऊपर बाद में आपको टेस्ट देना है। बाद में आपकी चैप्टर वाइज, मतलब आपका एक लेसन खत्म हो गया, मान लो इलेक्ट्रिसिटी मैंने फिजिक्स में से लिया, वो खत्म हो गया, उसके ऊपर भी एक एग्जाम होगी। आपको नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे कि जो आपको याद करने हैं, लेसन के नोट्स भी याद दिए, दिए जाएंगे आपको। और आपका doubt solving sessions, doubt solving sessions के लिए क्या करना है, आपको टेलीग्राम पे सपोज लेट से डाउट्स भेज देने हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है। आपके जो भी डाउट्स हैं, कुछ है, आप उसमें भेज सकते हैं, ठीक है। And I will reply it as soon as possible. And practice sessions, practice sessions मतलब जिसके अंदर हम लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे वो भी सेशंस होंगे। एंड मेंटी क्विज भी होगा, Menti quiz from time to time will be taken on the different subjects. अब इसके अंदर देखो, मतलब लाइक आपका सब्जेक्टिव भी हो रहा है इसमें, एक तो मैं एमसीक्यू भी ले रहा हूँ और तुम्हारा सब्जेक्टिव भी करा के दे रहा हूँ। मतलब जैसे कि स्कूल का टेस्ट, आपको क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा, आप उसके आंसर्स अपलोड करोगे, फिर मैं आपको चेक करके वो पेपर दूंगा, ठीक है, सब्जेक्टिव टेस्ट। अब उसके अंदर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है सिर्फ कि आपको ये पूरे फैसिलिटीज़ को लेट्स से एक्सेस करने के लिए सबसे पहला आपको एक काम करना है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो को सब लेट्स से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिले। एंड सब्सक्राइब करते वक्त वहाँ पे बेल आइकन रहता है, बेल आइकन को दबाओ एंड बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस करो, ठीक है। उसमें कैसा रहता है, सम नोटिफिकेशंस या फिर रेयर नोटिफिकेशन ऐसा कुछ रहता है, तो आप ऑल नोटिफिकेशन कर दो, मतलब कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस नहीं होगा। बेल के अंदर भी टाइप्स है, तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, बेल के आइकन के बाजू में एक, एक ड्रॉप डाउन एरो होगा, उसमें लिखना, क्लिक करना ऑल नोटिफिकेशंस। सेकंड चीज़ आपको करनी है कि टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है अपने। टेलीग्राम एप्लीकेशन इंस्टॉल करो अपने मोबाइल में और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। उसके ऊपर टाइम टेबल के अपडेट्स, आप डाउट भी भेज सकते हो। तो ये कुछ भी अपडेट्स, एक तो अपडेट्स मैं उसी के ऊपर दूंगा और सेकंड थिंग आप उसके ऊपर डाउट्स भी पूछ सकते हैं, ठीक है। थर्ड थिंग, ये जो टेस्ट है ऑब्जेक्टिव टेस्ट, सब्जेक्टिव टेस्ट, इसके लिए एक क्लासरूम एप्लीकेशन हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि उस क्लासरूम को ज्वाइन करके रखना है। तो क्लास टेंथ का क्लास टेंथ का एक क्लासरूम। तो ये क्लासरूम आप सपोज लेट से ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, आप मोबाइल से भी एक्सेस कर सकते हैं और आप लेट से लैपटॉप, टैबलेट उससे भी एक्सेस कर सकते हैं। इसको कैसे ज्वाइन करना है, सपोज लेट से इस क्लास को, एप्लीकेशन का नाम है एडमोडो, ठीक है, एप्लीकेशन का नाम क्या है, एडमोडो। आपको क्या करना है कि हमारा, मेरा जो क्लासरूम है उसको आपको ज्वाइन करके रखना है। उसी के अंदर आपको सभी अपडेट्स आएंगे, ऑब्जेक्टिव टेस्ट कब हो रही है, सब्जेक्टिव टेस्ट कब हो रही है, उसी में से आपको एग्जाम भी देना है। मतलब आपको कोई कोई चीज़ इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये एडमोडो इंस्टॉल करके रखना है अपने मोबाइल के अंदर। अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो वेबसाइट की लिंक है। इस क्लासरूम को जल्दी से जल्दी से ज्वाइन करो क्योंकि इसी में आपको सभी अपडेट्स हैं। इसको ज्वाइन करने का तरीका क्या है, आप एक काम कर सकते हो, आप ज्वाइन कर सकते हो with the help of instructions. इसकी पीडीएफ, इसकी पीडीएफ सपोज लेट से कैसे ज्वाइन करना है वो लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा कि how to join let say classroom. अब क्लासरूम को हम लोग कैसे ज्वाइन अप कर सकते हैं और उसके इंस्ट्रक्शंस वगैरह, उसमें कोड वगैरह सब दिया हुआ है। आप एटलीस्ट उतने लिटरेट हैं, आप दसवीं में हैं तो at least you can understand how to join. तो instructions everything is given there code के साथ, आप खाली ज्वाइन कर लो, बाकी सबको अपडेट्स आपको एप्लीकेशन पे आती रहेंगी कि कौन सी टेस्ट कब है, सब्जेक्टिव टेस्ट कब है, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, बस आपको टेस्ट देना है उसके हिसाब से। तो लर्निंग वीडियोस, लेसन वीडियोस हम लोग रोज अपडेट करेंगे, रोज रिकॉर्डेड वीडियोस प्रीमियर कराए जाएंगे आपको तीस तीस मिनट के, तीस minute for S S T, तीस मिनट ऑफ साइंस एंड तीस मिनट ऑफ मैथ्स। लेकिन ऐसा एक आधे दिन हो सकता है कि एक आधा टॉपिक हम लोग ज़्यादा डिटेल में ले खींच रहा है, इसलिए एक ही सब्जेक्ट के वीडियोज़ आ गए सभी, और उस दिन फिर मैथ्स या फिर सपोज लेट से सपोज एस एस टी नहीं हो रहा है, सिर्फ साइंस ही हो रहा है, ऐसा हो सकता है। लेकिन हम लोग सिलेबस प्रॉपरली कंप्लीट करेंगे, पूरा साल भर चलेगा ये प्रोग्राम। तो बैच में जल्दी से एनरोल कर लो, उसके लिए वीडियो को सब्सक्राइब करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर टेलीग्राम के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अपने ग्रुप को ज्वाइन करना है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अपना जो एडमोडो एप्लीकेशन मोबाइल में इंस्टॉल करके या फिर आप लैपटॉप में सपोज लेट से वेबसाइट को विजिट करके आ, उसको ज्वाइन कर लेना है। So join Edmodo classroom, Edmodo classroom को ज्वाइन करना है, उसके इंस्ट्रक्शंस हमारे आ, इसमें दिए हुए हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो ये जल्दी से कर लो and welcome to the dragons batch and let's say hopefully हम लोग साथ में मिलके we will create history. तो welcome dragons and do let's say follow the steps which have been told to you. आप जल्दी से कर लो वो तीन चीज़ें, channel subscribe, Telegram join and Edmodo classroom को ज्वाइन कर लेना है, बस that's it. बाकी सभी अपडेट्स आपको उसके ऊपर आते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं फिर नया लेसन हमारा, that is chemical reactions and equations. ये चैप्टर फर्स्ट है केमिस्ट्री का। uh, इसको सिर्फ uh, अगर मैं लेसन की बात करूं तो ये लेसन सिर्फ इसलिए डिफिकल्ट बनता है because uh, इसमें थोड़ा सा सपोज जो Chemical Reactions हैं स्टार्टिंग में फर्स्ट टाइम बच्चे डील करते रहते हैं, क्योंकि एट्थ में रिएक्शंस उतने होते नहीं है, नाइन्थ में भी होते नहीं है ज़्यादा, लेकिन टेंथ में एकदम से Chemical Reactions आ जाते हैं, तो जिसकी वजह से ये लेसन थोड़ा सा टफ बन जाता है। ऊपर से उस इक्वेशंस को बैलेंस भी करना पड़ता है, तो ऐसी सभी चीज़ें इसकी वजह से ये लेसन थोड़ा सा हार्ड बन जाता है।
लेकिन डोंट वरी, मैं उसको जितना हो सके उतना ईजी आपके लिए बनाऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला लेसन को समझ के लेते हैं, लाइक कितने सारे पॉइंट्स है, क्या है वगैरह वगैरह, ठीक है। सबसे पहला यहाँ पर like you know there are three sub topics. Introduction तो बस चलो ठीक है, अब जस्ट एक टॉपिक है, लेकिन हमारे कितने मेन टॉपिक्स हैं इसके अंदर, इस चैप्टर के अंदर, uh, तो वो है 1.1, 1.1, 1.3, मतलब तीन पॉइंट्स है। पहले इसमें दो सब टॉपिक्स हैं और सेकंड टॉपिक में अगेन फाइव सब टॉपिक्स हैं और लास्ट में एक जस्ट एक दो सब टॉपिक्स हैं लास्ट के टॉपिक में। तो there are three topics और हर एक के अंदर सपोज छोटे छोटे दो, पाँच और दो ऐसे सब टॉपिक हैं। तो ये हमारे लेसन के let's say titles हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं Chemical Reactions and Equations. तो देखो केमिकल uh, इक्वेशन मतलब केमिकल चेंज या फिर फिजिकल चेंज क्या होता है, पहले वो समझ के लो। ये अगर आपको समझ में आ गया ना तो फिर केमिकल रिएक्शन या क्या होता है ये समझना बहुत आसान है। तो देखो there is something called as physical change. आपको ये नाइन्थ में एक्चुअली था, this is called as physical change. Physical change मतलब क्या रहता है, what do you mean by physical change? Physical change मतलब फिजिकल चेंज, लाइक भौतिक होता है, लाइक इसके अंदर कोई नया प्रोडक्ट नहीं बनता है। इन शॉर्ट इसमें क्या रहता है, एक नया प्रोडक्ट नहीं बनता है, new product not formed, new product not formed. आपको खाली इतना देखना है कि भाई नया कुछ चीज़ बनी है क्या। कोई भी चेंज जब होता है, आपको अगर कोई पूछ रहा है कि भाई इसमें आ, मतलब नया प्रोडक्ट बना बना तो सपोज लेट से केमिकल चेंज, नहीं बना तो physical change. So new product not formed. और केमिकल चेंज कैसा रहता है, इसी के अपोजिट होता है। केमिकल चेंज कैसा रहता है, इसके एग्जैक्ट अपोजिट होता है। केमिकल चेंज में कैसा रहता है, new product is formed, new product तैयार होता है, न्यू प्रोडक्ट is formed. ऐसा नाटक है। अभी एक सिंपल एग्जांपल देख लेते हैं। ये ऊपर वाला देखो, अगर हम लोग दूध बाहर रखते हैं खराब हो जाता है, राइट। मतलब पहले का प्रोडक्ट और बाद में का प्रोडक्ट बहुत ही अलग रहता है। मतलब अगर आपने बाहर रख दिया दूध को ड्यूरिंग समर्स पर्टिकुलरली, तो पहले दूध अलग रहता है, बाद में एकदम खराब हो जाता है, तो नया प्रोडक्ट बनता है, तो केमिकल चेंज। आयन तवा अगर हम लोग बाहर रखते हैं ह्यूमिड में, तो तुमको तो पता है आयन रस्ट होता है, अगेन अ न्यू प्रोडक्ट, ये रस्टिंग वाला एग्जाम्पल है, राइट। और सपोज लेट से ये तो डिकम्पोजिशन वाला है, पूरा गंदा हो जाता है, ये डिकम्प वाला है, डिकम्पोजिशन, और ये नीचे वाला क्या है, रस्टिंग वाला। Grapes get fermented, again this is suppose let say fermentation के example, again a new product बनता है। अंगूर पहले और फिर बाद में फर्मेंटेशन से क्या बनता है आपका, सपोज लेट से अल्कोहलिक ड्रिंक बनता है, तो hence obviously this is again a new product form, chemical change. Food is cooked, पहले मटेरियल अलग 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 रहता है, नया रहता है। Food gets digested in our body, digestion के बाद अलग सब्सटेंसेस बनते हैं एंड we respire, या फिर एनर्जी क्रिएशन जिसको बोलते हैं। तो रेस्पिरेशन के बारे में हम लोग ज़्यादा सिक्स लेसन में पढ़ेंगे लाइफ प्रोसेस में, लेकिन हमको इतना पता चल रहा है कि भाई नया अगर कोई चीज़ है, कोई नया सपोज अगर प्रोडक्ट बनता है तो it is called as chemical change. And अगर सपोज let us से ये है तो क्या बोल सकते हैं, नया प्रोडक्ट नहीं बनता है तो, तो then it's a physical change, right. हाँ, तो ये चीज़ ध्यान में रखें, वेरी सिंपल।
चलिए, सो पहला point is very much clear. चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। इन अबव एक्सपेरिमेंट्स, मतलब अबव जो सिचुएशन थे इसमें कैसा है, whenever a chemical change occurs we say that the chemical reaction is has taken place. ये अपने बुक में एक सिंपल सा डेफिनेशन है। जब केमिकल चेंज होता है तो, तो उसको क्या बोलते हैं कि केमिकल रिएक्शन वहां पे हुई है। ओके, तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं फिर कि chemical change leads to chemical reaction. कितना आसान डेफिनेशन है। Chemical reaction, chemical change, chemical change leads to, leads to chemical reaction. कितना आसान है, केमिकल चेंज की वजह से केमिकल रिएक्शन होती है। हो गया, that's it. मतलब हमारा जो लेसन है केमिकल रिएक्शन, उसका डेफिनेशन हमको मिल गया। केमिकल रिएक्शन मतलब क्या, जिसमें क्या होता है, जिसके अंदर हमारे केमिकल रिएक्शंस होती हैं। केमिकल रिएक्शन बोलते तो क्या, जिसमें केमिकल चेंज होता है, right. Whenever a chemical change is happening it is nothing but called as chemical reaction. एकदम आसान। चलिए अभी एक नेक्स्ट एक्टिविटी देखते हैं। अभी जो एक्टिविटीज़ होंगी इसके मैं प्रैक्टिकल्स भी अपलोड करूंगा, ठीक है, यूट्यूब के ऊपर। Suppose let's say you will have practical experience also detail में, लेकिन फिर भी थियोरेटिकल एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग इसको समझ के लेते हैं। तो ये वाले एक्टिविटी में क्या कर रहे हैं, तो एक मैग्नीशियम रिबन ले रहे हैं और उसको जला रहे हैं, ठीक है। और इसको ये जब जलता है तो इनिशियली, मतलब जब जलाने के बाद जो उसका फ्लेम बनता है इस पर्टिकुलर रिबन का, काफ़ी वाइट होता है, काफ़ी ब्राइट वाइट होता है। तो यहाँ पर आप सपोज let's say आपकी बुक में लिख सकते हैं फ्लेम किस कलर का होगा, वाइट कलर का। मैग्नीशियम रिबन को बर्न करने के बाद उसका फ्लेम का कलर कैसा रहता है, वाइट रहता है, वाइट कलर्ड फ्लेम, ठीक है, वाइट कलर्ड फ्लेम। और ये जो नीचे जमा होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, यहाँ पर वॉच ग्लास में ऐसा कांच के जैसा कंटेनर होता है, उसके अंदर क्या कर रहे हैं हम लोग, ये जला हुआ मटेरियल जमा कर रहे हैं यहाँ पे। तो जलने के बाद वो क्या बनाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। So this is magnesium oxide, ये वाला, which is white in colour, ये भी वाइट कलर का ही होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ये रिएक्शन कैसे लिखेंगे हम लोग, the reaction we will write something like this, magnesium, ठीक है, एम जी, मैग्नीशियम बोलते हैं एम जी, इसको किसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं, ऑक्सीजन के साथ, और फिर क्या बन रहा है, एम जी ओ, एम जी ओ बन रहा है। चलिए बैलेंस कर लेते हैं, यहाँ पर दो ऑक्सीजन है, यहाँ पर सिर्फ एक ही है, यहाँ पर दो कर लेते हैं, दो एम जी बोले तो यहाँ पे टू करना पड़ेगा, हो गया। This is your reaction. So this is magnesium oxide, this is oxygen, this is magnesium. Okay, तो ये रिएक्शन देख लो, मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। अब इसके अंदर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि यहाँ पर वो ऐसा पूछते हैं कि इसको सपोज लेट से सैंड पेपर से घिसते हैं, ठीक है, सैंड पेपर से इसको घिसते हैं इस रिबन को। तो रिबन को क्यों घिसा जाता है सैंड पेपर से साथ? सैंड पेपर बोलते हैं एक रफ पेपर होता है। मैग्नीशियम रिबन को जलाने के पहले उसको घिसते हैं सैंड पेपर से। क्वेश्चन ये है कि क्यों घिसते हैं? तो देखो, जब सैंड पेपर से आप घिसते हो तो कैसा रहता है, उसके ऊपर जो भी प्रीवियस लेयर है उसके ऊपर डस्ट हो सकती है, उसके ऊपर ऑक्सीजन का लेयर हो सकता है, उसको साफ करने के लिए सैंड पेपर का इस्तेमाल किया जाता है।
Sand paper use क्या उसका? टू रिमूव ऑक्साइड लेयर, अगर उसके ऊपर ऑक्साइड है डस्ट लेयर उसको निकालने के लिए, dust layer and oxide layer removal, and oxide layer removal. Oxide बोले तो उसके ऊपर ऑक्सीजन का एक परत जमा हो गई है। ऐसा कब हो सकता है? जब आपने मैग्नीशियम बाहर रखा बहुत देर के लिए, खुले में रखा हवा में, तो हो सकता है कि ड्यूरिंग that time उसके ऊपर एक ऑक्सीजन कंबाइन हो मैग्नीशियम के साथ और मैग्नीशियम ऑक्साइड का एक लेयर बना दे जो जलता नहीं है। मैग्नीशियम ऑक्साइड काफ़ी स्टेबल है। So dust layer and oxide layer को रिमूव करने के लिए, रिमूवल, ठीक है। सो ये हो गया हमारा फर्स्ट एक्टिविटी। चलिए तो यहाँ पर उसको अंडरलाइन कर लो। Suppose let's say dazzling white flame होती है और व्हाइट पाउडर होता है, राइट। व्हाइट पाउडर किसका? मैग्नीशियम ऑक्साइड का, ये मैग्नीशियम ऑक्साइड का रहता है। और व्हाइट फ्लेम किसकी जलती है? मैग्नीशियम की। चलिए next activity is lead nitrate. Lead nitrate के बारे में बात करते हैं। देखिए लेड नाइट्रेट का कैसा है, suppose let us say we have, आपको खाली इसका सिंबल निकालना आना चाहिए, मतलब सपोज let us से उसकी वैलेंसी वगैरह। तो कंपाउंड का फॉर्मूला बहुत सारे बच्चे अभी क्या करते हैं, uh, जैसे कि सपोज let us से इसका एक एग्जांपल बताता हूँ फिर बात करते हैं। तो लेड नाइट्रेट को लेते हैं, लेड का वैलेंसी कितना होता है? लेड का सिंबल है बी पी, पी बी, और उसका वैलेंसी कितना होता है? टू होता है। और नाइट्रेट, नाइट्रेट का वैलेंसी वन होता है, ठीक है। क्रिस क्रॉस कर लो, जब आप क्रिस क्रॉस कर लोगे तो फॉर्मूला क्या बनेगा? P B N O three taken twice, right, आपके नाइन्थ के जैसा। तो वही फॉर्मूला लिया है, C P B N O three taken twice, नीचे P B N O three taken twice. उसके बाद सेकंड वाला क्या लेना है? पोटेशियम आयोडाइड। ओके ठीक है, पोटेशियम आयोडाइड के लिए ये रहा पोटेशियम, ये रहा आयोडाइड। पोटेशियम का वैलेंसी कितना? वन, आयोडाइड का वैलेंसी वन, क्रिस क्रॉस कर लो तो क्या आ जाएगा? के वन I one, लेकिन के वन I one नहीं लिखते, वन का वैल्यू नहीं रहता, so we write it K I, right. तो देखो के आई, के आई के साथ रिएक्शन। अब ये दोनों सॉलिड फॉर्म में है, हम लोग एक दूसरे का रिएक्शन कर रहे हैं, ठीक है। मतलब like, uh, we just let's say, uh, इसको सपोज एक्वियस फॉर्म में हमने रखा है सपोज, ठीक है। तो ये इसको चेंज करना पड़ेगा। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर कैसा है कि, uh, आपका लेड नाइट्रेट लिया है स्टार्टिंग में, फिर पोटेशियम आयोडाइड का रिएक्शन कर रहे हैं, एंड ये सोल्यूशन फॉर्म में लिया है। सोल्यूशन फॉर्म में मतलब क्या? पानी में लिया है, मतलब लेड नाइट्रेट को पहले पानी में डाला, फिर उस पानी को हम लोग यूज़ कर रहे हैं सोल्यूशन को। सोल्यूशन मतलब क्या? Any compound in a particular water, तो सोल्यूशन मतलब इन वाटर, राइट। सोल्यूशन का मतलब क्या होता है? पानी के अंदर। ओके, तो लेड नाइट्रेट का पानी लिया आपने, फिर पोटेशियम आयोडाइड का पानी लिया, in the sense potassium iodide पानी में डाल के लिया आपने। उसके बाद आपका रिएक्शन किया, तो रिएक्शन में क्या हो जाता है कि यहाँ पर एक्सचेंज होता है, एक्सचेंज होता है। ये जो लेड है ना वो पॉजिटिव होता है और नाइट्रेट का ग्रुप माइनस होता है। पोटेशियम पॉजिटिव होता है, आयोडाइड निगेटिव होता है। तो इसमें क्या हो जाता है, ये जो आपका लेड है, ठीक है, ये किसके साथ कंबाइन हो जाता है? ये पॉजिटिव है ना, ओके, सो पॉजिटिव किसके साथ कंबाइन हो जाता है? निगेटिव के साथ। यहाँ पर निगेटिव कौन है? ये आई।
और ये जो पोटेशियम है वो किसके साथ कंबाइन हो जाता है? पोटेशियम कंबाइंस विथ, ये वाला जो पोटेशियम है it combines with nitrate group, positive है ना, तो किसी नाइट-, नाइट्रेट माइनस के साथ जो कंबाइन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं के एन ओ थ्री बना है, के एन ओ थ्री, एंड दूसरा क्या फॉर्मूला बना है, P B I two, P B I two. अब यहाँ पर, अ, ये फॉर्मूले कैसे बने हैं, मतलब के एन ओ थ्री कैसे है, हमको कैसे पता कि भाई, अ, वहाँ पे ट्वाइस नहीं है, सिर्फ के एन ओ थ्री है। तो फॉर्मूला तुम बना सकते हो ना तुम्हारे नाइन्थ की जैसे। देखो पोटेशियम और नाइट्रेट में तुमको बनाना है, राइट। पोटेशियम का वैलेंसी कितना है, वन, नाइट्रेट का सपोज लेट से आपका वैलेंसी कितना है, तो that is one again, okay ठीक है। तो क्रिस क्रॉस कर लो, क्या आ जाएगा, K N O three, agreed. हाँ तो वही लिखे हैं K N O three. And, uh, last वाला कौन सा, वो, uh, पी बी मतलब लेड एंड आयोडाइड का, तो पी बी का कितना वैलेंसी है, टू, आयोडाइड का कितना है, वन, क्रिस क्रॉस कर लो तो that would be P B I two. क्या हमने वही लिखा है, पी बी आई टू वही लिखा है, राइट, ओके। तो इस तरह से हमारे ये आ गए। अब आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि इस वाले Chemical Reaction में, during this chemical reaction one thing which you need to remember is कि, अ, इसमें एक बहुत ही नाटक है, और वो ये है कि, अ, आपका जो ये, ये है, अ, पी बी आई टू है, उसका कलर येलो रहता है पानी के अंदर। पी बी आई टू जो है ना येलो कलर का रहता है, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, येलो प्रेसिपिटेट तैयार होता है। मतलब पानी के अंदर लिटरली येलो कलर एक तैयार होता है, तो येलो प्रेसिपिटेट वहाँ पे तैयार हो जाता है। इसका येलो कलर है पानी के अंदर, सोल्यूशन के अंदर। So this is yellow precipitate, ठीक है। अब ये एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि ये एक्टिविटी मैं आपको करके दूँगा, मतलब लाइक you know practically सिखाऊँगा, don't worry, practical का भी एक वीडियो अपलोड होगा छोटा सा, आप वो देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। अ, अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये रहता है, सर ऐसे तो बहुत सारे रिएक्शन होंगे, ऐसे कलर्स कितने तो भी तैयार होते होंगे, क्या हमको हर एक का कलर याद रखना ज़रूरी है? नहीं। फिर हमको कैसे पता चलेगा कि येलो कलर है कि ब्लू है कि ब्लैक है? आपको नहीं पता चल सकता। प्रॉब्लम कैसा है कि ये जो रिएक्शंस है ना, जितने भी फर्स्ट लेसन में रिएक्शन दिए हुए हैं, वो सभी रिएक्शंस लैब में साइंटिस्ट लोगों ने किए हुए हैं। मतलब लाइक you know लोगों ने ये पहले ही रिएक्शन एक्सपेरिमेंट्स के तौर पर साइंस लैब में किए हुए हैं, उसके प्रूफ आपके टेक्स्ट बुक में है, इसलिए आपको ये कलर दिया जाता है येलो प्रेसिपिटेट। आपको याद करने का नहीं है, मतलब लाइक you should not, उसका कोई ऐसा लॉजिक नहीं है कि भाई इस रिएक्शन के अंदर कौन सा कलर तैयार होता है फिर वो रिएक्शन, आपको याद नहीं रखना है। उन्होंने कुछ रिएक्शन की है और आपको प्रूफ दिया, that's it. आपको खाली उसको याद कर लेना है, that's it, कि भाई ये रिएक्शन के अंदर येलो प्रेसिपिटेट तैयार होता है, आपको सेपरेटली याद नहीं करना है, ठीक है। तो जितने भी रिएक्शंस हैं हमारे लेसन में, फर्स्ट लेसन में, you don't have to worry, आपको खाली समझ के लेना है और उसको याद करना है। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, रोज अगर प्रैक्टिस करोगे रिएक्शंस की तभी जाके वो याद होंगे। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, ये रिएक्शन हो गई, let us move on.
अभी नेक्स्ट वाला हम लोग एक्सपेरिमेंट करेंगे और वो है uh, कि जिंक डालेंगे एक uh, इसके अंदर, हमारे कोनिकल फ्लास्क के अंदर, और इसके अंदर हम लोग उसको uh, देखेंगे कि भाई कौन सी गैस तैयार होती है, क्या है। तो अंदर हमने क्या ले लिया, एसिड ले लिया, और एसिड के अंदर जिंक ग्रैन्यूल्स डाल रहे हैं। तो देखो यहाँ पर तुम एच सी एल भी डाल सकते हो, H two S O four भी डाल सकते हो, ठीक है। अब तुम जिंक ले लो, जिंक, और दूसरा भी जिंक ले लो, दूसरा भी जिंक ले लो। आप एक बार क्या करो, जो एसिड डाल रहे हो वो एच सी एल डाल दो। उन्होंने हमको दो ऑप्शंस दिए हैं, तो हम लोग दोनों में से सपोज लेटर से दोनों एक एक करके डालेंगे। एक बार हमने एच सी एल डाला, दूसरी बार क्या डाला, H two S O four. चलिए देखते हैं कि क्या होता है इस रिएक्शन में। तो पहले वाले रिएक्शन में तैयार होता है जिंक क्लोराइड, ठीक है। जिंक ये हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता है। देखो यहां पर क्या हो जाता है, आपका जो जिंक है ना, ओके, वो किसको रिप्लेस करता है, एच को रिप्लेस करता है। एच बाहर निकल जाता है, जिंक वहां पे आ जाता है। तो आंसर कैसा रहेगा फिर, जिंक क्लोराइड, जिंक Cl के साथ कंबाइन होगा। अब प्रॉब्लम क्या है, जिंक की वैलेंसी देखो, ठीक है, जिंक के क्या देखो, वैलेंसी देखो। जिंक का वैलेंसी कितना होता है, जिंक वैलेंसी is to, और आपके क्लोरीन का, क्लोरीन का वन रहता है। फॉर्मूला क्या बनेगा, Z N C L two, right, Z N C L two formula बनेगा। ओके, यही फॉर्मूला हम लोग यहाँ पर लिखेंगे क्योंकि जिंक क्लोराइड क्लोरीन के साथ कंबाइन हो रहा है, तो formula would be Z Z N C L two. और बाहर क्या निकलता है, एच बाहर निकलता है, तो ये एच और एक एच कंबाइन होके एक्चुअली वहां से हाइड्रोजन गैस निकलती है। कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस। सेकंड वाला देख लो, zinc plus H two S O four, यहां पर भी सेम किस्सा होता है। आपका जिंक किसको रिप्लेस कर देता है, हाइड्रोजन को, और फिर जिंक किसके साथ कंबाइन हो जाता है, एस ओ फोर के साथ। तो चलिए वो बना लेते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि आपका जो जिंक और हाइड्रोजन है, राइट, एक बार उसका ये देख लो, क्या बोलते हैं, वैलेंसी। जिंक हो गया आपका, जिंक का वैलेंसी कितना है, दो, और S O four, S O four group का वैलेंसी होता है दो। ओके, तो क्रिस क्रॉस कर लो, फॉर्मूला क्या आएगा, Z N S O four, right. हाँ, तो बस लिख दो उसको Z N S O four, और ये जो हाइड्रोजन गैस है वो बाहर निकल जाएगा। ओके, तो ये रिएक्शंस हो गए हमारे, is it okay. चलिए फिर बैलेंस कर लें इसको। बैलेंसिंग करने के लिए देखो ऊपर Zn है, यहाँ पे Cl2 है, हाइड्रोजन है, तो एक काम कर लेता हूँ, क्लोरीन दो है ना, मैं इसको दो कर लेता हूँ, हाइड्रोजन दो हो गया, सब बैलेंस हो गया, सी एक ही नंबर डालने से। What about यहाँ पर, यहाँ पर H2 है, SO4 है, इसको तो बैलेंस करने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी बैलेंस्ड है। तो हमारे पास दो रिएक्शंस आ गए, ठीक है। अब आप आसानी से समझ सकते हैं कि रिएक्शन के अंदर कौन सी गैस रिलीज हो रही है, हाइड्रोजन। और वो यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, यहाँ पर टेम्परेचर का क्या होता है। तो देखो ऐसे वक्त क्या होता है ना, एसिड का रिएक्शन है तो हीट काफ़ी जनरेट होती है, तो टेम्परेचर कैसा बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा।
ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा और जिंक के आजू बाजू में क्या होगा, बबल्स आएंगे, बबल्स। ये किस चीज़ के बबल्स होंगे, हाइड्रोजन गैस के, H2 gas के बबल्स होंगे, ठीक है। चलिए फिर, सो ये वाला रिएक्शन I hope आपको समझ में आ गया। अभी आ, हम ये पूरा लेसन किस बारे में, the lesson का नाम क्या है, chemical reactions, right, chemical reactions and equations. तो इसके अंदर कैसा रहता है कि आपके जितने सपोज ये अलग अलग टाइप्स है, लाइक you know कि कैसे पता चलेगा किसी चीज़ को देख के कि भाई केमिकल रिएक्शन हुई है कि नहीं, तो हमको इतना पता है कि if there is a chemical change, new product तैयार होता है तो it is called as chemical reaction. लेकिन कुछ विजिबल प्रूफ चाहिए ना, दिखने में कुछ प्रूफ्स होने चाहिए कि जिससे हमको पता चले। तो there are four things, ये एक तो साथ में भी हो सकते हैं, इंडिविजुअली भी हो सकते हैं। अगर इसमें से कुछ भी हुआ तो it might give us कि मे बी उस ये प्रूफ है। मतलब जैसे कि मान लो आपका स्टेट चेंज हो गया, state change in the sense solid to liquid, liquid to gas या फिर गैस टू सॉलिड, हो सकता है कि during that time chemical change हो। हालांकि मोस्ट ऑफ the time वो फिजिकल चेंज ही रहता है क्योंकि फिजिकल चेंज ही है वो, लेकिन it might be happening sometimes कि भाई मे बी स्टेट चेंज हो रहा है आपका, ठीक है, स्टेट चेंज हो रहा है और उसकी वजह से it's a chemical reaction. Colour change, वो तो हमने देखा भी, येलो कलर तैयार हुआ था प्रेसिपिटेट में, तो that is the perfect proof for that. Evolution of gas, evolution of gas का भी परफेक्ट एग्जांपल हाइड्रोजन वाला था, लास्ट वाला जो देखे थे, हाइड्रोजन गैस निकली उसमें, तो that is also chemical reaction. या फिर चेंज इन टेम्परेचर, वो भी हमने लास्ट में देखा था, वो जिंक के डाले थे हमने एच सी एल या फिर एच टू एस ओ four में, तो हीट रिलीज हुई थी। तो ये चारों जो चीज़ें हैं ना, these are proofs, these are evidences for chemical reaction, ठीक है, these are evidences, evidence और प्रूफ, these are evidence और प्रूफ। किस चीज़ का एविडेंस या फिर प्रूफ है ये? This is the evidence और प्रूफ, ठीक है, for chemical reaction, for chemical reaction, for chemical reaction. ये चीज़ ध्यान में रखनी है, ठीक है। सो it's evidence और प्रूफ फॉर केमिकल रिएक्शन। ओके, तो मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जितने हमने रिएक्शंस देखे हैं, देखो तुमको स्टार्टिंग में अभी हार्ड लगेगा, बट जब हम लोग रिएक्शंस के टाइप्स देखेंगे ना तुमको याद हो जाएंगे। इंट्रोडक्शन के जो रिएक्शंस है आज जो देखे हमने, तो आपको कैसा हो सकता है कि you might feel that suppose let us say ये रिएक्शंस काफ़ी हार्ड हैं या फिर कैसे याद रखें वगैरह वगैरह, लेकिन don't worry, शुरुआत है, आपको एक एक समझ में आएगा तो ही उसको तो सम, लिखोगे ही प्रैक्टिस करने के बाद। So don't worry for now, just अभी फिलहाल के लिए इस टॉपिक के ऊपर ध्यान दो, you don't have to worry about any other things, right. चलिए फिर हमारा नेक्स्ट वाला टॉपिक करते हैं फिर इसके अंदर, and that is chemical equations. मतलब लाइक केमिकल इक्वेशंस है, उसको राइटिंग कैसे करना है, बैलेंस कैसे करना है, दोनों चीज़ें हम लोग देख लेते हैं आज। चलिए फिर।
चलिए तो फिर नेक्स्ट वाला टॉपिक देखते हैं। हमारा पहला तो हो चुका है, अभी हम लोग दूसरे दो देखेंगे। केमिकल इक्वेशंस, उसको राइट कैसे करना है, बैलेंस कैसे करना है। तो आपको स्टार्टिंग में आपने देखा होगा कि लेट्स से हमने एक रिएक्शन देखी थी जिसके अंदर हमने मैग्नीशियम रिबन को जलाया था और वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो गया था, राइट, मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन। तो तब क्या तैयार हुआ था? Magnesium oxide. तो ऐसे कोई भी एलिमेंट्स या फिर कोई कंपाउंड्स, कोई मॉलिक्यूल्स, ये ऐसे जब रिएक्ट करते हैं, मतलब केमिकल रिएक्शन के अंडरगो जाते हैं। So whenever there are there are certain chemicals और there are certain elements which undergo chemical reaction, those are called as reactants. Reactants मतलब जो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। ओके, तो बेसिकली लाइक द पार्टिसिपेंट्स, उनको क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट्स बोलते हैं। तो what is the definition? We can say chemicals और elements undergoing chemical reaction. Chemicals और elements undergoing chemical reaction, undergoing chemical reaction, इनको क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं रिएक्टेंट्स। एंड प्रोडक्ट क्या रहते हैं फिर? प्रोडक्ट्स आर नथिंग बट ये ऐसे केमिकल्स या फिर जैसे एलिमेंट्स हो सकते हैं, कंपाउंड्स हो सकते हैं, which are the creation of a chemical reaction. तो केमिकल रिएक्शन होने के बाद जो चीज़ें बनती हैं तो लेट्स से उसको प्रोडक्ट्स बोलते हैं। तो things, things created after a chemical reaction, things created या फिर produced, produced after a chemical reaction are called as product. Things produced during a chemical reaction. Product बोले तो क्या रहता है? Things produced during a chemical reaction. Okay, मतलब जो पार्टिसिपेट करते हैं उनको रिएक्टेंट्स बोलते हैं, जो बनता है उसको प्रोडक्ट बोलते हैं। आपको हर चीज, हर बार एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको जो रिएक्टेंट्स है हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पे लिखने हैं। जो आर एच एस रिएक्टेंट्स है वो हमेशा कहाँ पे लिखना है? एल एच एस पे, लेफ्ट हैंड साइड। और प्रोडक्ट हमेशा कहाँ पे लिखना है? राइट हैंड साइड पे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि एल एच एस पे कौन लिखना है, आर एच एस पे कौन लिखना है, राइट। ओके, ठीक है। So the new substance created are let's say products and the substance which undergo chemical change is called as reactant. तो एल एच एस पे किसको लिखते हैं हम लोग? एल एच एस पे हम लोग किसको लिखते हैं? रिएक्टेंट्स को। एग्रीड? रिएक्टेंट्स को लिखते हैं, मतलब जो पार्टिसिपेट करते हैं किसी केमिकल रिएक्शन में। और आर एच एस पे किसको लिखते हैं? आर एच एस में ऑब्वियसली जो चीज़ें बनती हैं जैसे कि प्रोडक्ट्स हैं, हम लोग उसको लिखते हैं। सही है। So L H S reactants, R H S products, तो ऐसा रहता है। चलिए फिर 1.1.1 शुरू करते हैं, writing a chemical equation. Chemical equation को लिखना कैसे है? तो देखो ये एक मैंने लिख दिया है, सपोज लेट से पहला वाला रिएक्शन हमने कैसे लिखे थे? सो, वो लिखे थे देखो, magnesium plus oxygen gives magnesium oxide, gives magnesium oxide. हाँ, और एक चीज़, हाँ, किसी केमिकल इक्वेशन में ये जो एरो रहता है, ये एरो, ये एरो का फायदा क्या रहता है? एरो से आप ये बता सकते हो कि रिएक्शन किस तरफ जा रही है। So the arrow will always point towards the product, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। एरो हमेशा किस तरफ पॉइंट करेगा? Arrow will point towards product, will point towards product, सही है। It will always point towards the product. चलिए फिर तो ये वाले, ये हमने जो केमिकल इक्वेशन लिखा है इसको क्या बोलते हैं? This is called as word equation. इसको क्या बोलते हैं? वर्ड इक्वेशन बोलते हैं। हाँ, तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है, दिस इज वर्ड इक्वेशन। ये वर्ड इक्वेशन हो गया, कौन सा? ये वाला। अब हम लोग इसका क्या लिखेंगे? सपोज let us से केमिकल इक्वेशन, ये वर्ड इक्वेशन हो गया। Let us write down chemical equation, chemical equation. चलिए केमिकल इक्वेशन लिखते हैं। अब केमिकल इक्वेशन मतलब क्या? आपको फॉर्मूले में कन्वर्ट करना है। वर्ड इक्वेशन मतलब क्या? उसमें फॉर्मूले नहीं रहते, सिर्फ वर्ड्स होते हैं। लेकिन केमिकल इक्वेशन में एक्चुअली हम लोग क्या लिखते हैं? फॉर्मूले वगैरह लिखते हैं। तो मैग्नीशियम का फॉर्मूला क्या रहता है? एम जी। और ऑक्सीजन का क्या रहता है? ओ टू। और इससे क्या बनता है? Magnesium oxide. Okay, तो इसको केमिकल इक्वेशन बोलते हैं। इसको केमिकल इक्वेशन बोलने का, ऊपर वाले को वर्ड इक्वेशन बोलने का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, uh, एरो वगैरह के बारे में बता दिया। Now we have to learn something called as skeletal chemical equation. Skeletal chemical equation, तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं स्केलेटल। अब स्केलेटल केमिकल इक्वेशन कैसा दिखता है? स्केलेटल केमिकल इक्वेशन देखो, इक्वेशन लिख रहा हूं मैं, ध्यान से देखो। It is M G magnesium plus oxygen gives us what? M G O. हाँ, तो इसको स्केलेटल केमिकल इक्वेशन बोलते हैं, ठीक है। फिर मैं एक्सप्लेन करता हूं व्हाट इज द डिफरेंस। और इसको बोलते हैं बैलेंस्ड, बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। नीचे वाले को बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन बोलते हैं। तो उसमें कैसा लिखते हैं हम लोग? We write it something like this, M G plus O two gives M G O, लेकिन हम लोग उसको बैलेंस भी करते हैं। बैलेंस इन द सेंस कितना नंबर लिखना पड़ेगा यहाँ पे? टू। तो टू ओ हो गए। अभी एम जी वो को भी टू करना पड़ेगा, so two M G, so two M G plus O two gives two M G O. अब दोनों में फर्क क्या है? Skeletal chemical equation is nothing but वो बैलेंस नहीं होता है, राइट, नॉट बैलेंस्ड। आप देख सकते हैं यहाँ पे skeletal chemical equation is nothing but जो बैलेंस नहीं है। So in short unbalanced chemical equation is called as skeletal equation, right, not balanced, not balanced, okay. या फिर हम लोग उसको, अ, सिंपल uh, भाषा में क्या बोल सकते हैं? ये अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन होती है, अनबैलेंस्ड।
Right, it is unbalanced. और बैलेंस्ड का वो तो बैलेंस्ड ही है। तो skeletal is nothing but unbalanced chemical equation. Balanced equation means it's balanced like with a number, right? Okay then, so I I hope आपको ये डिटेल में समझ में आ चुका होगा, सही है। चलिए फिर तो आपको क्या करना है, देखो आ, हमारे जो ये है क्लासरूम है, जो मैंने तुमको बोला था कि भाई एडमोडो पे सपोज आप क्लासरूम ज्वाइन करके रखो, तो उसके ऊपर टाइम टू टाइम जैसे जैसे आप वीडियो कंप्लीट करोगे वैसे वैसे क्विज आएंगे, तो आप पढ़ के रखते जाओ, ठीक है। आपको नोट्स वगैरह सब प्रोवाइड किया जाएगा। आपको क्या करना है कि भाई ये पढ़ के रखना है, तो आपको फिर क्विज भी आएगा, ठीक है, उसी के ऊपर। सो रोज़ वीडियो देखते रहें, प्रॉपरली पढ़ाई करते रहें, भले ही वीडियोस रिकॉर्डेड हों, लेकिन आपको सपोज लेटेस्ट से पढ़ाई के लिए, रिवीजन के लिए कभी भी ये चीज़ें काम में आएंगी, राइट। और आप पोल देते रहें, क्विज देते रहें, ताकि आपकी प्रैक्टिस होती रहे। तो चलिए फिर आज का सपोज सेशन यहीं पर कंप्लीट करेंगे। We will meet in the next session.